Connect Newsroom देविच तोड़ा स्वागत मैं मनप्रीतन दावा पंजाब सरकार कम किस तरह कर दिया और एस पंजाब सरकार दे अदिन पंजाब पुलिस कम किस तरह कर दिया मैंनू लगदा एदेविच कोई सानू नवा खलासा करन दी लोड़नी है सारे पली पंती जान दिया कि एस दी कारगुजारी हुंदी किस तरह अपने अकामा दे इशारेते अपने प्लिटिकल मास्टर्स दे इशारेते कम कर दिया आप अपना विवेक इस्तिमाल करके, अपनी बुद्धी दे इस्तिमाल करके या अपने प्रोफेशनलिजम नू अगे रखे एक कम नी करदे हर कम इना दवी लगपग सियसी होंदा और देख देया कि की एक कम करने नाल मेरे आका खुश होंगे कनून दा का मनिये कर दे नाई कनून दा कहना मन दे जिसे हिसाब देनल से विदा आंदेनल इनने चलना होंदा उस तरह ते कर देनल आप सारे नू पता मैं तरसल गाल कर रहे हैं लॉरेंस विश्णोई एक खतरनाख अपरादी एक ड्रेड़ेड गैंक्स्टर जिस दियां पिछले दिना देवेचे इंटर्वीज कुर्वाईयां गईयां और एक इंटर्वीज ओ देवेचे कटो कट पंजाब पुलिस ने पंजाब सरकार ने होन जाके किते पिछले दिना देवेचे मन्या कि हांजी एक इंटर्वीज ता साधे एथे होए सी शुरुवाती दौर देवेचे सारा पुलिस मैक मा लगा होया सी एथो तक कि पंजाब दे ओफीशिटिंग डीजीपी गौरव यादव वी पता लॉन देवेचे बिलकुल नाक काम याबी सी असफल सी यां हो सकथा उना धी कोई सेम्त हे आँ सी लग रहा बारे इएफ ही कई जारे सी किसा नूता पता नई आघरकर पंजाब थेहरया हाई कोर्ड़ दा डंडा चलदा स्थाइभी हूं धी या खचाई हूं धिया ऐनना धी फेर जाके एक खुलाथा कर द जो दो प्रबोध कुमार ओस IPS अफिसर दे अदीन ए एक टीम बढ़ी सी जिन्हों आसी SIT कहा दने है Special Investigation Team ओभी दिसंबर सान 2003 दे विच जाके पंजाब ते हर्याना हाई कोट नहीं बनाई सी कि तुसी पता लाउन दे विचे काम्याब हो तो अड़ा मैक मा बिलकुल नाकाम्याब रहा असफल रहा तुसी सानू दास देने ते फेर प्रबोध कुमार ऐसे तरह ऐस राहूल ते तीसरी अफसर सी ए दे विचे निलामरी विजे जगाद ले इनना तिन्ना ने फिर जुलाई दे विचे जाके एक बूल कीता केंदे जहां जी इंटर्वी ता होई सी और इंटर्वी होई सी महाली दे खरड़ C.I.A. स्टाफ दे विचे क्राइम इन्वेस्टिगेटिंग एजंसी नू अपा कैदने या C.I.A. स्टाफ ओथे केंदे जी खरड़ दे वेचे करवाई गे सी और करवाई गे सी स्तंबर दे मीने स्टंबर सन 223.4 दी रात नू ए इंटर्वी हों दिया किमे करवाई जंदिया कि दी सेमती जिनाल करवाई जंदिया ए तहोंड सारे खुला से होगेने पर पंजाब ते हर्याना हाई कोट चौन दा क्योंकि जदो एक केस पंजाब हर्याना हाई कोट देवेच आया और जस्टिस अनुपिंदर सिंग गरेवाल ते जस्टिस लपिता बैनेरजी दी कोट देवेच आया थे उन्ना ने इही गल कई जोर देके कि एवे ना जेड़े जूनिर रदकारी ने या ऐस तरह दे अफसर ने छोटे अफसर ने उनना दे खलाफ ना कली कारवाई कर दे हो वड़े अफसरान उनना दे खलाफ कारवाई होनी चाही दिया क्योंकि ओवी एकुली ओवी ब्राबर दे जिम्यवार ने बलकी बाद जिम्यदार ने उनना दे अकाउंटबिलिटी फिक्स करो एक हल उनना ने कही है और एवी पुछिया कि तुसानू एद सो की ओस्टम मोहाली दा सस्वी कौन सी और ए सारा कोश जड़ी कारवाई हो रही सी एदे वेचे पंजाब दे होम सेक्रेटरी गुर्कीरत किरपाल सेंग होम अफेर्स एंड जस्टिस डेपार्टमेंट दे उस सेक्रेटरी ने ओभी वीडियो कॉन्फरेंसिंग रही अपीर हो रहे सी यानि कि एस दे वेचे शामिल सी एसे तरह पंजाब दे आफिशेटिंग डीजीपी गौरवियादव ओ भी ए वीडियो कॉन्फरेंसिंग रही अटेंड कर रहे सी सारिया प्रोसीडिंग्स और एस मामले दे वेचे गुरुमिंदर सिंग उर्फ गैरी एस टेम पंजाब दे अड़ोकेट जनरल ने ओ तक हैर अपीर होए सी और तुश्ची देखो ऐस सारे दा सारा मैकमा ओंदा की दे अधीना पंजाब दे मुकमंत्री पग्वंत मांँ दे सिधे ए अधिकार खेतर त्यवेचा उन्नदे अधीन ए मामला ओंदा उन्ना दे अधीन ए मैकमा ओंदा एस दी कारवाई चल रही सी ते गौरव यादव ने ते एसे तरह गुर्कीरत करपाल सिंग ने प्रोसा दिता अदालत नू जस्टिस अनुपिंदर सिंग गरेवाल ते जस्टिस लपिता बेनरजी दी कोड नू केंदे जीय सी जल्द तो जल्द सक्त कारवाई करांगे असी उनन अफसरांदे वड़े अफसरांदे खलाव भी कारवाई करांगे जिननाने एं इंटर्वीज हून देती है होन तुसी देखो इंटर्वीज हून दिया ने पर एस इंटर्वीज नू लेके पंजाब ते हरेणा हाई कोट सक्त क्यों थी क्योंकि जे तुसी ओ इंटर्वी देखे होने 14 मार्च दा ते 17 मार्च दा जेडे सन 2003 देवेचे अपीर होये सी टालीकास्ट होये सी ओध वेचे तुसी देख्या होना किस्तरा ए क्रिमिनल या ए खतरनाक अपरादी या ड्रेडिड गैंग्स्टर आपने आपनू गलोरीफाई कर रहा है आपने कम्मानू आपने अप्रादानू आपने जुर्मानू ए गलोरीफाई कर रहा है कि देखो जी इसता कतल कर देने आ और तानू पता हुना चाहिएदा आपनू सारे नू पता कि ए शुबदीब सिंग सिद्धू दे कतल देवेच भी ए दोशी है और एस ने कि पुलिस कस्टिडी दे वेच रहा है कि जुर्मा दी गल कर रहा है अपरादा दी गल कर रहा है क्राइम करन दी गल कर रहा है तो पता लग दा कि एस पुलिस दा या पंजाब पुलिस दा किसे नू कोई डर पाओ है भी या या नहीं वैसे एक गल यह हो दिया कि जो पंजाब पंजाब ते हरेना हाई कोट पुछदा कि ओस वक्त दा सानू SSP दस्या जावे और एसे करके होने एसे कोट ने पंजाब ते हरेना हाई कोट ने क्या कि 24 स्तंबर अगली तरीका और ओधो तक सानू एवी दसो और एदे विच मैं एवी दस दिलना कि एफिडविट फाइल करना पेया पंजाब सरकार नो गुरुमिंदर संग गैरी पंजाब दे एडवोकेट जनरल नो ते एसे तरह ओदे विच्छ गुर्कीरत करपाल संग जेड़े होम सेक्टरी ने ते एसे तरह डीजीप गौरव यादव उनना ने वी एज दे विच्छ पुरोसा देता कि असी था रहाएं घाति गुल्साइओ तुसी करोंगे क्योंकि ता नो डारा पंजाब ते हरेना हाइग कोड़ दा कि यह साधी हखलाफने किसे तरह तरह दी कोई कारवाई होजे किता सदीना दूबरा खिचाई हो जे पर पहला तुसी कित्ते सी नो तुसी देखों कि एही कोड हा सब्सक्राइब सब्सक्राइब दिरम्यान एंटर्व्यू कंड़क्ट कीती गे सी उन तुसी देखो नवंबर बारा नू एदी तबादला एदा ट्रांसफर हो जान दिया एदी बदली हो जान दिया और उस्तो बाद अगला एथे SSP मोहाली लगदा डॉक्टर संदीप गरग सन दोहजर बारा बैच दा एई आईटेस अफसरा उस्तो बाद एए आके एही कुर्सी साम लेंदा ते जदो एए इंटर्व्यूस टैली कास्ट हुदिया ने यानि कि ओन एर जान दिया ने दखाईया जान दिया ने एक प्राइबेट अधारे वलो न्यूस चैनल लो लो ओस वक्त एही सस्पी सी ते की एस सस्पी दा संदीप गरग दा एफर्जनी सी बनदा की पता करावे की दे वेले एंटर्व्यूस हुईया ते हुण मेरे वेले एफ टाली कास्टोरिय ते कित्ते हो रही है क्यों हुई या इंटर्व्यूस कौन अधकारी है दे लिए जिम्मेवारा ते संदीप गरग भी मिननू लगदा उनना ही जिम्मेवारा क्योंकि बाद दे वेच अगस्दे मिनने दे वेच ता एधी भी बदली हो जान्दिया एसे अगस्दे मिनने सन दोहजार चौवी दे वेच ते एथे एक होर आईपीएस अफसर आजन्दा दीपक पारिक खेर ओ बाद दे वेच अगस्दा पर एस तो पहला जड़े एधो एसेसपी या जिनना दे दुरान इंटर्वीवी होई ते जिनना दे दुरान इनना दोना दे दुरान ओसनू टेलीकास्ट भी कीता गया मैंनों लगदा इनना दी अकाउंटबिलेटी फिक्स होनी चाहिए तो पता लओना चाहिए तो कि की इनननू पता सी या इनननू पता ही लगण दे ता इननना दे थलड़े अफसरा ने या थलड़े अधकारिया ने तो फेर तो होर भी गल माड़िया एक जिले दा मुखी हो पंजाब दे डी जी पी नू लेके पंजाब दे एजी नू लेके और इस करके उनने ए वी क्या कि इनना बड़े यदकारियां थी घाज डिगनी चाहिए तिया एक इते स्कॉट फ्री ना चले जाने यानि कि एक बचने नी चाहिए ताकि तो अनू एक तरह दी निसीत मिले कि नजीर सेट होवे कि जे तुसी को असतरा दे काम कर दे और उस तो बाद उन्यून दे कोशिश कर दे अधी खुशिश कर दे और थाड़े उनसीन हो सक दिया गल हुण अगली कर देया और अगली करांगी गल काफी बड़ी है और गल बड़ी एसकार किया क्योंकि ए गल है पारदे प्रदानमंत्री निरंदर मोदी दी ते दूसरे ने एदे वेचे करदार पारदे चीफ जस्टिस डीवाई चंदर चूड वैसे तनम पहला ए दासना की जब देवाई चंदर चूड वो मा राष्ट्रत वो इने उत्थो दे वसनीक ने मूल वसनीक ने उत्थो दे रहन आले ने ते मामलातानू मैंनु लगदा बहुत सरे जड़े सान्नू सुरूते सुन रहे ने या सान्नू जड़े ऐस्तना दे दर्षका ओसा नू देख रहे ह उननों पताई होना कि पिछले दिना दे वेचे ग्यारा स्तंबर नू जो दो पारदे प्रदान मंत्री अचानक चले जान्देने अचानक गएने नहीं गएने एस चीज नू अपा ओनले एसे अपिसोड दे वेचे समझांगे 11 स्थंबर नूँ पारद्य परदानमंत्री डीवाइ चंदर चूड़ दे करे पॉन जान देने ते ओथे जाके ए गिनेश पूजा दे वचे हिस्सा लेंदेने और कल्ले डीवाई चंदर चूड नी हुंदे उन्हादी पतनी कल्पना दास्वी उन्हादे नाल हुंदे ते गिडिया तस्वीरा पारद्य प्रदानमंत्री निरिंदर मोदी ने अपने सोशल मीडिया आकाउंट ते या ट्विटर आकाउंट कहलो उन्हों एक्स अकाउंट क पूजा कर दे हुए दिखाई दे है पर एस तो वी जड़ी हरान करनवाली गल ए आ कि उन्हाने जड़ी पुषाग पाई होई सी कपड़े पाई होई सी पूरे मराथी स्टाइल देवेच जो मराथा या माराष्ट्रा दे लोग पॉंदे ने टोपी भी लाई होई सी जिस त पूजा दे वेचे पाग लेणा और गले यहां दिया कि उन्हाने इन्वाइट कीता गया सी कि डीवाई चंदर चूड ने उन्हाने बुलाया सी कि उथे होर वी गया सी या कले पारदे प्रदानमंत्री ने बुला ले या फिर पारदे प्रदानमंत्री ने क्या कि चलो उथ पूजा हो रही है मैं उत्थे चला जमा आपने पीमों वोलों आपने सारे अमले फैले वलों उन्ना नू ए सुनेया देदता गया होगी कि असी पूजा देवेचे शामिल हुणा अमुमन जोदो एस तरह दी पूजा हों दिया ते आम तरते कोई मना नी करदा पर एथे मामला आम नी आ एथे मामला पारत दे चीफ जस्टिस दा ओ पारत दे चीफ जस्टिस डीवाई चंदर चूर जिन्ना दा बहुत वधिया अक्सा और जिन्ना कोले पारत सरकार दे सबंद वेच ओस मुतलिक बहुत एम मामले ने अनले दिना देवेच भी उनना कोले बहुत एम मामले ने बहुत महत्तपून केस ने ते उनना केसा दी जजमेंट ते उनना ने आप बेना ते उनना नुझे पारदे प्रदानमंत्री मिलन चले जान देया ते फिर शक्षुबे ता पैदा हुंदेया विवाद ता पैदा हुं देने ते रात नूँ पारदे प्रदा अन्मंत्री निरंदर मुदी उस कोड दे वेचे रंजन गुगोई नूँ मिलन चले जन दे विवाद पैदा हो गया सी कि एन्ने एम मसली ने की कारण की आपस दे वेचे किसरे दादी कोई घल बाता नी चल रही शक्षुबे पैदा होंदे या ते सीनिर जेडे सुप्रीम कोड दे लोयर सी उनना देना दे वेचे उननने इस गल दी अलोच ना कीती सी खेर आपनू सारे नू बाच पता लगदा कि ओही रंजन गगोई पारदे चीफ जस्टिस बादे वेचे पार्ती जनता पार्टी वेलो नॉमिनेट कर देते जान दे या राज सबादे वेचे राज सबादी मेंबर्शिप लेलें दे या इस सारा केस आपनू पता आपनू एवी पता की उन्नकोले केडए-केडए-केडए-केडए-केडए-केडए-केडए-केडए-केडए-केडए-केडए-केडए-केडए-केडए-केडए-केडए-केडए-केडए-केडए-केडए-केडए-केडए-केडए-केडए-केडए-केडए-केडए- आई मिने ता नहीं भी दो मिन्या तो थोड़े जे उपर देन पर इने चौट देन पूरे बाकिया 10 नवंबर नू इनने रेटायर होना हजे तक इनना दर ट्रैक रेकड सी वो बहुत वदिया सी बड़े उनने एम फैसले भी ले पर हुन कितना किते जाके उनना ते इस वालिय निशान जरूर खड़े होगे ने कारण ए क्योंकि देखो किसे भी जस्टिस नूँ किसे भी जाजनोर खास तोरते जे वो हायर जुडिश्री दा चाहे वो हाई कोट दा ते चाहे वो सुप्रीम कोट दा ओस नूँ अपने आपनो इनना सारे मामलिया तो उत्ते रखना ना चाहे दा कि जडिश्री साढे वाटने मामलिय सुप्रों कोट देख रहे एक उन आदे व्ञत रहहां वैसे मैंनू एभी यादा कि सन 1997 में याद करो जड़े थोड़ी बहुती जानकरी रख देया या इस जुडीशिल मामलयानू या इस तरह दे मामलयानी जानकरी रख देया इननू फॉलो कर देया सत मैं 1997 में देवेचे 16 बिंदुवां दी या 16 पॉइंट्स दी या कुछ गाइडलाइन्स आया फॉल कोर्ट बैठा होया सी सुप्रीम कोर्ट दा ते उनना ने अपने आप ली कुछ गाइडलाइन्स बनाया ताकि जड़े जड़े जड़ीज ने ओ पबलिक लाइफ देवेच बिहेव किस तरा करना एथ मैं तानों एदासना कि डीवाई चंद्रचूर या कोई वी जड़ाइड़ा चीफ जस्टिस आ ओ केवल चीफ जस्टिस ओधो निया जदो कोर्ट चलाओं दा या कोर्ट देवेच बैठदा या कोर्ट दिया प्रोसीडिंग्स ओ देखदा ओ जद तो करवी आजना पूरा सेक्रेटेरियेट ओधा नाल चलदा ते ओ करवी चीफ जस्टिस ओ तो उसी कई वी देख्या होना जड़े पारदे चीफ जस्टिस ओ जे इंपोर्टेंट मामले होन ते रात नों दो-दो वजे वी ओ करे अपने कोर्ट से लोंदे या करे अदालता तो एस करके यह कहना कि वो सिर्फ सुप्रीम कोड देवेची चीफ जस्टिस ओ ते कर देवेच नहीं है बिल्कुल ठीक नहीं है क्योंकि कर जाके भी ओसे तरह चीफ जस्टिस ओ जे उन्हाने करे भी पूजा रखी सी मैंनू लगदा उन्हाननू ए चीज अवाइड करनी च पर इसे करके तो शक्षु में पैदा हुन देया मैंनू ए भी याद है कि जेडियां ए सोडा गाइडलेंड सी सब तो पहली गाइडलेंड उन्हाननू जरूर दस देना क्योंकि सारीयां सोडा दीया सोडा पड़ियां निक जा सकते हैं वो देवेचे ए लिख्या सी सब तो शुरुआत ही इस तो हुन दिया कि justice must not merely be done but it must also be seen to be done यानि कि justice या इंसाफ केवल करना ही नी हुन दा लोका नू नजर भी होना चाहिदा कि हान जी वाक्य इस केस देविच इनसाफ होया अगली लाइन इस सिर्फ में पहला पॉइंट दास रहां अगली लाइन इस एक कही ज जाज दा जेड़ा हाई कोट दा होवे सुप्रीम कोट दा होवे ओधी केड़ी प्रसेप्शन ना ओ लोकां देवेचे ठीक जानी चाहिदे अक्स ठीक रहना चाहिदा ताकि ओधी क्रेडिबिलिटी ओधी प्रोसे योगता बनी जबे होन तो सी देखो एसे पैरे दी अगली लाइना इमें दनों पाड़के सनादना एनी एक्ट अफ जज अफ दा सुप्रीम कोट और हाई कोट वेधर इन ओफिशल और परसुनल कपैस्टी विच एरोडस देडिबिलिटी ओफ दिस प्रसेप्शन हैस तो बी अवाइद यानि की कोई भी तोड़ा कदम चाहे तुसी आड़ी के अपने एक परसुनल कपैस्टीज कर रहे हों चाहे ओफिशल कपैस्टीज कर रहे हों चाहे तुसी सुप्रीम कोट दे वेच्चों चाहे तुसी कारों चाहे तुसी हाई कोट चों चाहे तुसी कारों तो आड़ा कोई भी कदम तो आड़ा कोई भी एक्शन तो आ पारदे प्रदानमंति निरंदर मोधी जान भुज के उथे गए ताकि उता सुवीरा भी उनने आप शेर कीती है ताकि डीवाई चंदर्चूड दा अक्सखराब कीता है जा सके पर एस मामले दिवेचे साध्य कोले किसे तरह आंदर ना था कोई प्रमाना ना कोई सबू था कि उनने जान भुज के किता हुए पर डीवाई चंदर्चूड पारदे चीफ जस्चित वे होने और आले चौट देन उनना दे बाकिया केडियां केडियां ओर जज्जमेंट्स दिन दे ने एक्टो तक कि वैसे जज्जमेंट्स देता मैं बात चामांगया उस देता अपनी न के बलकि संजे राउद जड़े शिफ से ना देने उत्थो भी एक ब्यान आ गया खेंदे दारसल जड़े इंपोर्टन्ट मैटर्स ने बहुत इंपोर्टन्ट मसले ने उनना तो पारदे चीफ चस्टिस नो अपने आपनू वक कर लेना चाहिए दा दूसरे पासे ये कहना क कि इनना दे हर फैसले ते नजर रखनी चाहिए दिया कि किते कोई ऐस तरह दा फैसलांता नहीं आजू जेड़ा पारती जंता पार्टी जी केंदर सरकार दे हक देवेच या पारदे प्रदानमंत्री निरंदर बोधी दे हक देवेच चला जाओगा एसे करके ओनले चौड देने इनना ली बहुत ही एम ने बहुत महत्तपून ने एक एक फैसले ते इनना दी नजर रहेगी जे वाक्या इनना ने जाना इस हिस्ट्री देवेच इथेहास देवेच कि पारदा चीफ चसिस दीवाई चंदर चूड कदे चुक्या नी कदे उन्हें समझाथा नी कीता यहां उन्हान ने अपने प्रोफेश्यलिजम नूँ हेशा कहयम रख्या ते फ Starbucks लगदा उन्हान नू एसत्रा अं टरना पावगा सक्त रैना पावगा ते फैसले वी आपने प्रोफेश्यलिजम दे अधारते देने पहनगे नहीं ता फेर जिस्टरा रंजन गोई बारे ज परवेंद केजरी वाल नू तो नू पता हिया, लग पग 6 मिन्या बाद 21 मार्च नू एसे साल गृफ्तार कीता गया सी, ते आखिरकार सुप्रीम कोट ने उननू रहा देतीया, रहा देतीया, जमानत देतीया, इंटारिम बेल देतीया, 5 स्तंबर नू एही फैसला एसे सुप् जी रहा देतीया, एसे सुप्रीम कोट ने एवी क्या, कि ना ता तुसी अपने मुख मंत्री दे दफ्तर जा सकतेयों, ना ही तुसी फाइलां ते जडियां, फाइलां कर दिनियां, मुख मंत्री ने उनना ते साइन कर सकतेयों, किसे तरह दे दस्तकत कर सकतेयों, कोई फैसल देविछ सेमती नहीं है जस्टिस सूर्या कांट ते जस्टिस उजल भुयान जस्टिस सूर्या कांट केंदे कि जड़ी इन दी अर्वेंद केजरी वाल दी ग्रिफतारी सी यह बिल्कुल गैर कनूनी नहीं सी जड़की जस्टिस उजल भुयान केंदे है कि ये बिल्कुल गैर कनून नी सी आखिरकार फैसला किस तरह होया फिर जस्चे सूर्याकान ने एक या कि सनु हाला कि असी दोने अपने विचारां देविच अपने फैसले देविच वक्रे वक्रे है पर फिर भी सनु लिबर्टी वाल थोड़ा जा अपना स्टैंड लेना पोगा असी उदर अपना चुका रखांगे क्योंकि असी आज भी मांदे है कि बेल is a rule and jail is an exception याणि कि बेल हरेक व्यक्ती दा हरेक ओस इंसान दा अधकार बन दा जैदकि जड़ी jail या imprisonment दा ओ केवल ते केवल उनना मामलें देवेची होनी चाही दिया जड़े exceptional होन बड़े rare होन, बड़े काट होन नेता अमूमन हर व्यक्ती दी जमानत होवे ते फेर जड़े भी case देवेचे ओ लोडीन दा ओधी तफ्तीश होवे ते जे कालनू गल्ना साबित हो जान ते फेर उननों सजा कर दो एस गल उत्ते खड़े होन करके ता उनने ये गल कही है वैसे मैं दास दा कि जस्टिस उजल ब्यान ने ता CBI दी बड़ी खचाई कीती है CBI Central Bureau of Investigation के तानू ता ग्रिफ्तार करना ही नी सी चाही दा अर्वेंद केजरी वाल ता ओलड़ी ED दी हिरासत देविट सी ते पर जदो ED दे ओस केस देविचो केस दा ख़यर एक किया क्योंकि ED ने केस किता सी मनी लॉंडरिंग दा और तानू ए भी पता होना चाही दे मामला है किया यह शराब पॉलिसी देना जुड़या सन 2021 की दी ते ओस मामले देविच ED दे CBA दे इल्जाम ने ED दे इल्जामा के इनने मनी लॉंडरिंग कीती जिदेविच ओलड़ी इननू यानि के अर्वेंद केजरी वालनू जमानत मिलगी सी ते ऐसे तरह CBA ने प्रिष्टाचारदा केस कीता होया सी एस गल नू लेके Justice उजल बयान ने CBA दे हमला कीता केंदे जिवें पिंजरे दे तोते हैंगो यादा कानू 11 साल पहला इस तरह दी गल कीती सी सुप्रीम कोड दे जजजिज ने Justice आरेम लोदा 11 साल पहला दी गला उदो उननने पहली वरी CBA नू पिंजरे दा तोता केया सी ते ऐस गल नू फेर ऐस वरी दोहराया Justice उजल बयान ने केंदे पिंजरे दे तोते वंगो काम ना करो केवल ते केवल आपने अकामा दी अपने लीडर्स दी या जड़े तोड़े बॉसेज आ प्लिटिकल बॉसेज ये जड़े विया उनना दीया गला अख्ः मीच के नाम नो अपनी ऐस जेनियत दा इस्तेमाल करो, अपने दमाग दा आपने प्रोफेसिन नो देखो, अपने कंउन नो देखो सब दा आंधी गल करो तुमाम तरह दिया उन्हें ने गल्ना की तियां इस करके वो कहने दे कि टेड़ी ए रेस्ट होई सी अर्विंद केजरी वाल दे एकी मार्च नो ओ गैर कनो नी सी यानि कि दोना जज़ादा फैसला फरक सी पर आखिर कार राहत मिल गिया पर बड़ी हरानी हुन दिया कि राहत क किस ट्रा दिया जदो कोई मुख मंत्री अपने धफिनी जा सबके इस तो पहले सामयाना करते स! उस्तो बाद संजे संग देखलो एसे तरह तिलेंगाना दे साबका मुख मंत्री केच अंदरशेखर राओ उन्हादी कुडी कविता कल्वकुंतला इभी पिशले दिना देविचे जेल तो जमानती आई है इनू भी ऐसे केस देविचे फड़या होया सी विजे नायर नू भी फड़या होया सी तो मामें बंदें संजे सेंग जड़े एमपी ने इनन राज सबा दे उता छे मिन ने जेल च रहे सारे नू फटके रख्या और अर किसे दोरान की CBAE ते की ED किसे तुना दा कोई परमान अगे तक लेके आ पाई कि देखो जी इनने प्रिष्टाचार कीता इलजाम किया के अन्दे जी इननने बहुत तांदली कीती जा प्रिष्टाचार कीता ते उजड़ा प्रिष्टाचार दा पैसा सी और गोवादी यहलात ने दासलाख रुपैदा जर्माना भी लगा बाकी कंडिशन्स में आता नूँ अरवेंद केजरी वाल दियां दास्तियां मैंनू लगदा कि जड्री श्री नूँ थोड़ा होल्ड बोल्ड होके इस तरह दे मामले नूँ हैंडल करन दी लोड़ा इजिडिया रिस्टि